प्यारे देशवासियों, सनातन परंपरा में कई ऐसे प्रखर रत्न हुए जिनकी ज्योति आज भी हमारा पथ प्रदर्शित करती है। ज्ञान, तप, त्याग और बलिदान की प्रतिमूर्ति महर्षि दधीचि की जयंती पर मैं श्रद्धा भाव से उनको नमन करता हूं। आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं भी देता हूं। महर्षि दधीचि ने बुराई का प्रतीक वृत्रासुर को अंत करने के लिए अपना शरीर अर्पित किया था। ये विश्व कल्याण के लिए स्वयं के समर्पण और बलिदान के सर्वोच्च उदाहरण में से एक है। आज जब हम सबको अहं और स्वार्थ से दूर हटने की आवश्यकता है, उनका त्याग और भी अधिक प्रासंगिक और उदाहरणीय है। इस समय जब संपूर्ण विश्व कोरोना महामारी के संकट से जूझ रहा है, इसका निदान अभी संभव नहीं हो पाया है। इतने बड़े स्तर पर फैली हुई बीमारी का निदान के लिए कई स्तरों पर प्रयास करने की आवश्यकता है। हमारे देश में सामाजिक दायित्व समझने वाले जागरूक युवाओं की एक बड़ी संख्या है, जो प्लाज्मा दान के माध्यम से अपने स्तर पर इस विपत्ति में मानवता का सहारा बन रहे हैं। हमारे देश में अन्नदान और देहदान की पुरातन परंपरा रही है। देश में प्रतिवर्ष लाखों लोग हैं जिन्हें अंगदान से नया जीवन मिल सकता है। इस प्रकार यदि देहदान को व्यापक स्तर पर अंगीकार किया जाए तो चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में अद्भुत विकास किया जा सकता है। हमारी प्राचीन दर्शन रहा है कि सर्वजन की भलाई और कल्याण ही मानवता और धर्म की पहचान है। आज इस पुनीत त्याग की भावना को और आगे ले जाने और इसे जन जन आंदोलन बनाने की आवश्यकता है। हमारे आज की पीढ़ी महर्षि दधीचि जी के जीवन से आदर्श ग्रहण कर सकती है। उनका ज्ञान, उनकी विनम्रता, उनकी दानशीलता, ये सभी हमें प्रेरित करते हैं। जहाँ तक संभव हो हम सभी अपने आसपास के लोगों का ध्यान रखें। हमारे प्रयास से यदि किसी का भला हो तो हमें ऐसा करने में संकोच नहीं करना चाहिए। परोपकार के सन्मार्ग पर उठाया गया हमारा प्रत्येक कदम महर्षि दधीचि की सच्ची आराधना होगी। एक बार पुनः मैं भारतीय संस्कृति के प्रतीक पुरुष महर्षि दधीचि की जयंती पर आप सबको ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं देता हूं और आशा करता हूं कि उनके त्याग और बलिदान को आत्मसात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।